नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे E C S T ten Hungary के आज के दिन के आखिरी मुकाबले की सीरीज़ का। दोस्तों ये फाइनल मैच है जो यहाँ पे खेला जाएगा team Tigers versus team United के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों इस मैच की बिल्कुल कंप्लीट एनालिसिस आपको करके देंगे, साथ में आपको बताएंगे कि कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। बस आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, पूरा देखना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हैं या फिर दोस्तों कुछ अर्न करना चाहते हैं। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइन या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे दे दी जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी हमारे चैनल के साथ जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पर सबसे पहले नंबर पर मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो मैच में मतलब वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले कुछ आपको बातें बता देता हूँ कि टाइगर्स की टीम अपना जो पहला क्वालिफायर था वो जीत कर आई थी, जबकि यूसीबी की टीम ने पहले एलिमिनेटर जीता, फिर दूसरा सेमीफाइनल जीता और अब ये इनका तीसरा मैच है आज के दिन का। तो समझ सकते हो इनके प्लेयर्स को काफ़ी मौका मिला है परफॉर्म करने का, तो इनका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है इस मैच में। तो कह सकते हो कि आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस रहेंगे दोनों टीम्स के विन करने के। तो एक बार दोनों ही टीम्स के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर टाइगर्स की टीम ने सबसे पहले क्वालिफायर में गेंदबाजी की और अपने अपोनेंट को बानवे रनों पे रोका और उनके सात विकेट गिरा दिए। और जब खुद इस टारगेट को चेस करना है तो मात्र अपने दो विकेट गंवाए और इस टारगेट को बड़ी आसानी के साथ चेस कर लिया। तो इनकी ओर से ज़हीर सैफ़ी और मार्क आहूजा, जो कि सीजन का अपना पहला मैच खेल रहे थे हर्ष माध्यान की जगह पे, दोनों यहाँ पे ओपन करने आते हैं। ज़ाहिर सैफ़ी यहाँ पे तीन गेंदों पे दस, मार्क आहूजा इक्कीस गेंदों पे चौबीस रन बनाते हैं, वक्त लेते हैं थोड़ा सा। खैबर दिलदार ने काफ़ी अच्छा इनिंग खेला, उन्नीस गेंदों पे चालीस रन बनाए, not out रहे, विनिंग नॉक खेली और जिसन ने यहाँ पे सात गेंदों पे सत्रह रन बनाए। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों ज़ाहिर सैफ़ी, दिलदार, जिसन रहने वाले हैं। मार्क आहूजा का मैं नहीं कह सकता हूँ कि इस मैच में भी इनको शायद टीम ओपन के लिए भेजे। गेंदबाजी की बात की जाए तो इस टीम के सबसे बेस्ट गेंदबाज हैं अभितेश, दो ओवर के अंदर दो विकेट निकाले। जिसन को एक विकेट मिला, अभिषेक खेत्रपाल को एक विकेट मिला, एक विकेट मलिक ज़ादा को मिला, एक कैच भी इनका ड्रॉप किया गया था और दो विकेट साई गौतम को मिले। तो यहाँ पे देखिए इनके जो मेन बॉलर हैं वो अभितेश रहेंगे, जिसन रहेंगे, अभिषेक रहेंगे और यहाँ से साई गौतम रहेंगे क्योंकि ये डेथ ओवर के अंदर आते हैं। तो देखिए इन दोनों में फिफ्टी फिफ्टी रहने वाला है। अगर किसी का भी ओवर ख़राब जाता है तो यहाँ पे उसका एक ओवर कट जाएगा। तो ये आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि आप किसको पिक करके चलेंगे। अभी देखिए मैं मलिक ज़ादा को इसलिए प्रेफर करता हूँ क्योंकि इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो थोड़ा सा ऊपर आता है साई गौतम के मुकाबले। बाकी यहाँ पे बैटिंग आने के चांसेस तो इनके मुझे ज़्यादा नहीं लग रहे हैं, तो आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। अब एक बार बात कर लेते हैं इनके अपोनेंट टीम की। अगर मैं आपको अपना बताऊं तो सबसे पहले मुझे टाइगर्स की टीम काफ़ी अच्छी लगती थी यहाँ पे ई सी एस मैचेस में, लेकिन अब मुझे यहाँ पे यूनाइटेड की टीम काफ़ी बेहतरीन लगी है क्योंकि आज जैसे इन्होंने मुकाबले जीते हैं, काफ़ी मज़ा आ गया इनके वो देखकर। तो इनकी टीम ने इस मुकाबले में भी 10 ओवर के अंदर 136 बनाए, मात्र अपना एक विकेट गवाया। पहला जो मैच था वहाँ पर भी इन्होंने काफ़ी अच्छा टारगेट दिया था। विनोद रविंद्रन दोनों ही मैचेस में शानदार इनिंग खेले, not out रहे, 28 गेंदों पे पैंसठ रन बनाए। तो आज वाले मैच में भी अच्छा कर सकते हैं, जबकि ये फाइनल मैच है। इजराउल्ला कोकिल दोस्तों विकेट कीपिंग अभी तक पूरे टूर्नामेंट में किए नहीं तो ना ही ओपन करने आए थे। आज दोनों ही मैचेस में इन्हें ओपन के लिए भेजा गया। पहले मैच में ढक पे, दूसरे मैच में पाँच रन बनाए। इसके अलावा अश्रित ने भी यहाँ पे काफ़ी शानदार इनिंग खेली, तीस गेंदों पर इक्यावन रन बनाए। इस वाले मैच में मुझे लग रहा है कि जैक मोरल को यहाँ पे ऊपर भेजा जा सकता है कोकिल की जगह पर। तो इनके जो मेन और तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन है वो विनोद रविंद्रन, अश्रित और इजरुल्ला कोकिल ही रहेंगे। गेंदबाजी की बात की जाए तो अपोनेंट के छः विकेट इन्होंने गिराए, जहाँ पे गुलाम अब्बास को विकेट मिला, तीन विकेट फॉन्टेन को मिले, अमित परियार विकेट लेस रहे, अश्रित को यहाँ पे विकेट मिला और एक विकेट यहाँ पे दोस्तों अजीत को मिला। यही पांचों गेंदबाजों का इस्तेमाल मुझे लगता है फिर से इनकी टीम करेगी, क्योंकि लास्ट मैच में भी इन्हीं पांचों का इस्तेमाल किया गया था। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा दबा लेना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए, क्योंकि ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम भी दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं सीधा ऐप की ओर। तो अगर यहाँ पर बात की जाए विकेट कीपिंग सेक्शन की तो माध्यान नहीं खेलने वाले क्योंकि इनके हैंड में हो गया है फ्रैक्चर। ये पटनायक भी यहाँ से इंपॉर्टेंट है नहीं, तो हमें ना चाहते हुए भी एक विकेट कीपर यहाँ से पिक करना है, तो शायद मैं यहाँ पे जुर्ला कोकिल को भी कर लूँ। सूफी महमूद लास्ट मैच में ज़रूर खेले थे, लेकिन अब ये नीचे बैटिंग करेंगे क्योंकि मार्क ओझा जब भी प्ले किए हैं ई में हमेशा ओपन करते आए हैं। लास्ट सीजन तो सारे ही मैचेस प्ले किए थे और अपनी टीम के मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर भी थे। ये सीजन इतना मौका इनको मिला नहीं। तो अभी के लिए मैं विकेट कीपिंग सेक्शन से आई कोकिल को पिक करके चलूँगा, जो कि अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग कर रहे हैं। अगर ये विकेट कीपिंग नहीं करते हैं तो आपको यहाँ पे दो ओवर की बॉलिंग भी करके दे देंगे। लेकिन जिस तरीके से इनकी टीम ने दोनों मैचेस में परफॉर्म किया तो मुझे नहीं लगता कि इनकी टीम इनसे बॉलिंग कराना चाहेगी। तो अभी के लिए सबसे सेफ चॉइस आपकी कोकिल की, तो मैं इनके साथ जाऊँगा। सूफी महमूद भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे अगर यहाँ पर ओपन करने आएंगे। बाकी अगर ओपन नहीं करते तो आपको अपनी टीम में आई कोकिल को ही पिक करके चलना है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पे बैटिंग की, तो यहाँ पे रविंद्रन को पिक करेंगे। पहले मैच में भी शानदार इनिंग खेली, दूसरे मैच में भी शानदार इनिंग खेली इनिंग खेली, बहुत ही अच्छी फॉर्म में मुझे ये नज़र आ रहे हैं। तो इनको ही हम दोस्तों ट्राई करके यहाँ पे चलने वाले हैं वी रविंद्रन को। उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों हम के दिलदार को अपनी टीम में पिक करेंगे, जो कि लास्ट मैच में विनिंग नॉक खेल कर आए और not out भी रहे। इनका एक प्लस पॉइंट ये है कि ये यहाँ पर कुछ ओवर की बॉलिंग भी कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे दो बैट्समैन भी कर लिए हैं।
तीसरे बैट्समैन में आपको यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आएगा कि आप यहाँ पे अजीत को पिक करें या फिर ज़हीर को, तो मैं यहाँ पे अजीत के साथ जाऊँगा। ज़हीर काफ़ी अच्छी पिक है, आप इनको सेलेक्ट कर सकते हो। लास्ट मैच में देखिए कुछ खास कर नहीं पाए थे, लेकिन अजीत जो है वो मिडल ऑर्डर के अंदर बैटिंग तो करते ही करते हैं। इसके अलावा ये प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं और इन्होंने दोनों ही मैचेस में अपनी टीम के लिए विकेट निकाले हैं। पहले मैच में इनको दो विकेट मिले थे और दूसरे मैच में इनको एक विकेट मिला है, तो इस कारण से मैं इनके साथ जाऊँगा क्योंकि ये भी अच्छी फॉर्म में है। आप चाहो तो यहाँ पे चार बैट्समैन भी ले सकते हो, एस जाहिर को भी आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैंने यहाँ पे तीन ही मेन बैट्समैन लिए हैं जो कि हैं रविंद्रन, दिलदार और अजीत। इसके अलावा आप मार्क आहूजा को भी ट्राई कर सकते हो जो कि लास्ट सीजन काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे। आज वाले मैच में भी इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्म किया, तो आप चाहो तो इनको सेलेक्ट कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से जिशन खान मस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, अश्रित इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक खेत्रपाल इंपॉर्टेंट रहेंगे और यहाँ पे दोस्तों फोंटेन इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो ऑलराउंडर सेक्शन से ये चारों ही ऑलराउंडर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ये चारों ही ऑलराउंडर्स काफ़ी अच्छी पिक भी रहेंगे कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के लिए। बॉलिंग की बात की जाए तो यहाँ पर हम अभिदेश को भी करेंगे। एफ फेरल का भी मुझे लग रहा है कुछ इनका इंजरी इशू हो गया, तो इसीलिए दो मैचेस से इनको बॉलिंग बिल्कुल ही नहीं मिल रही है। तो बाकी के जो जो मेन बॉलर रहेंगे वो यहाँ पर इस गौतम रहेंगे और लास्ट एक बॉलर आपको सेलेक्ट करना है जो कि हम यहाँ पे इस गौतम को पिक करना चाहते हैं, लेकिन अब हमें यहाँ पे क्रेडिट की दिक्कत हो रही है और अगर आप क्रेडिट को सॉल्व करना चाहते हैं तो किसी एक बड़े प्लेयर को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। तो मैं यही करूँगा कि कोकिल के यहाँ पर इस महमूद को ड्रॉप कर दूंगा और यहाँ पर इस गौतम को पिक कर लूँगा, क्योंकि हम कीपर पे रिस्क ले सकते हैं, बाकी किसी भी प्लेयर पे रिस्क नहीं ले सकते हैं। तो अभी के लिए दोस्तों मेरी जो टीम है वो यहाँ पे रेडी हो गई है। छः प्लेयर हमने टाइगर्स के लिए, पाँच प्लेयर हम लोगों ने यूनाइटेड के लिए। कॉम्बिनेशन की बात की जाए, one keeper, three batsman, four allrounder, three bowler का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। बात करूँ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, तो मेरे captain Zeeshan Khan, vice captain Ashrit रहेंगे। इसके अलावा मुझे यहाँ पर और कोई ऑप्शन इतना बेहतर नहीं लगा जिसे आप कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सके। रविंद्रन काफ़ी अच्छी पिक है, लेकिन अश्रित आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी देंगे। तो मेरी दोस्तों टीम जो है वो यहाँ पे रेडी हो गई है, इसको सेव कर देते हैं और एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। सेम टीम के साथ दोस्तों स्मॉलिक ज्वाइन करेंगे, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रालिक ज्वाइन करेंगे। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लो, जहाँ पर भी आप लोग इन्वेस्टमेंट करें वहाँ पर जाकर दोस्तों आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पर मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और खूब सारी अर्निंग करते रहें। तो मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में एक और नए मैच को कवर करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।